google classroom को मोबाइल पे करने के लिए आप सबसे पहले Play store से google classroom को डाउनलोड करें। It's very simple. यहाँ से इस तरीके से आप google classroom को डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद ओपन कर लें। आपको फिर किसी भी अपने अकाउंट से google classroom को ज्वाइन करना है एंड ओके के ऊपर क्लिक करें इस तरीके से। तो ये आपकी जो google classroom है वो आपको दिखाई देगी। अब स्टूडेंट्स google classroom को कैसे ज्वाइन करें उसके लिए जो नीचे प्लस साइन है इसके ऊपर क्लिक करें। अब क्रिएट क्लास टीचर्स के लिए होता है, वो टीचर्स क्लास क्रिएट करेंगे और स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन करेंगे। तो स्टूडेंट्स के लिए है ज्वाइन क्लास, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आप उसके बाद यहाँ पे अपना एक कोड डालेंगे। आपको अपना कोड यहाँ पे डालना है। क्लास का कोई भी कोड होता है जो भी आपके टीचर ने आपके पास भेजा होगा वो कोड आपको यहाँ पे डालना होता है। तो वो कोड आप यहाँ पे डालेंगे और अब इसमें कोड डालने के बाद हम जैसे ही ज्वाइन के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से सिंपल सा है, आप क्लास ज्वाइन कर जाएँगे। यहाँ पे आपको जो सबसे पहले जो इस तरह का निशान आपको दिखाई देता है ये मटेरियल का है, न्यू मटेरियल। जैसे यहाँ पे टीचर ने जो भी मटेरियल भेजा है वो आप देख पाएँगे, तो टीचर के द्वारा भेजा हुआ मटेरियल है। फॉर एग्जांपल ये video जैसे भेज रखा है, इस video को आप देख पाएँगे। उसके बाद नीचे नोट्स अगर कुछ हैं, कुछ टीचर ने कहा है, कमेंट्स हैं, तो वो यहाँ पे हो सकता है। आप कुछ लिखना चाहते हैं, टीचर से कुछ पूछना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको होमवर्क टीचर ने भेजा हुआ है और यहाँ पे वो असाइंड लिखा हुआ है, इसका मतलब ये होमवर्क टीचर ने आपके लिए भेजा है, ये आपको कंप्लीट करना है। और ड्यू डेट यहाँ पे लिखी हुई होती है, ड्यू मंडे जैसे लिखा हुआ है तो ड्यू डेट लिखी आएगी, लिखी हुई दिखाई देगी आपको, यानी कि इस डेट से पहले या इस डेट तक आपको ये होमवर्क आपका कंप्लीट करना है। क्या है, कैसे करेंगे वो देखते हैं। क्या करना है, सभी स्टूडेंट ने जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है नोट्स तैयार करने हैं और उस नोटबुक की फ़ोटो आपको टीचर के पास भेजनी है। चलिए कैसे भेजेंगे अब वो देखते हैं। तो यहाँ पे हमें करना है add work. Add work, add work के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप क्या करना चाहते हैं, देखिए ऑप्शन डिफरेंट डिफरेंट है। आप ड्राइव से, गूगल ड्राइव पे आप पे पड़ा हुआ है तो सबसे इजी मेथड ये है कि आप यहाँ पे कैमरा का उपयोग करें, क्योंकि कैमरा से उपयोग करके आप फ़ोटो ले सकते हैं या पेज को स्कैन कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात ये रहेगी कि हम पेज को स्कैन करें। video को रिकॉर्ड करने के लिए टीचर ने कहा है कि आपको कोई क्वेश्चन आपको बताना है या कुछ करके दिखाना है तो video रिकॉर्ड कर सकते हैं या फ़ोटो ले सकते हैं। कोई भी एक काम आप इनमें से कर सकते हैं, जिस भी मेथड से चाहें आप पूरा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं कि एक पेज को स्कैन करके हम भेज रहे हैं। यहाँ पे मैं पेज को स्कैन करता हूँ, जैसे इसके साथ यूँ मैंने पेज को स्कैन किया। अब ये क्या करेगा, इस पेज को स्कैन कर देगा। ओके कर दें और जैसे ही हम ओके करेंगे तो ये देखिए अपने आप इसने स्कैन को स्कैन कर लिया है। और अगर आप पीडीएफ में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये पीडीएफ में भी कन्वर्ट कर देगा। अब अगर आपकी मल्टीपल पेज की है, जैसे एक पेज में काम नहीं चलता, तीन चार पेज के हैं, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एक पेज और स्कैन कर पाएंगे। उसके बाद फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक, एक बस दिखाने के लिए आपके लिए कर रहा हूँ कि इस तरीके से हम ये पेज स्कैन करना चाहते हैं, ओके करें तो ये इस तरीके से पेज स्कैन कर लेगा। और भी जोड़ना चाहते हैं तो और भी पेज। अब यहाँ पे दो पेज जुड़ गए हैं, सेव के ऊपर क्लिक करें और इस तरीके से ये आपका होमवर्क अभी सेंड नहीं हुआ है, आपका होमवर्क यहाँ पे इकट्ठा हुआ है। अब आपको इसको करना है कि हाँ आप कंप्लीट कर चुके हैं, तो टर्न इन जो सबसे नीचे दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करें। एक अटैचमेंट है वो सबमिट हो जाएगी, तो टर्न इन के ऊपर क्लिक करें और इस तरीके से आपका होमवर्क जो है वो वर्क सबमिटेड का ऑप्शन आएगा और आपका वर्क सबमिट हो गया है। तो इस तरीके से आपको काम करना है। तो इस तरीके से आप अपना जो google classroom है उस पर ज्वाइन कर सकते हैं google classroom को और अपना जो होमवर्क है वो कंप्लीट करके सेंड कर सकते हैं। अगर आपकी फिर भी कोई समस्या है तो आप नीचे कमेंट्स के अंदर लिख सकते हैं। Thank you very much.